नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी रैंकिंग बताने जा रहा हूँ जो भारत के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और आज आप बहुत ज़्यादा शौक हो जाएँगे, बहुत ज़्यादा चौंक जाएँगे जब भारत की आप इसमें पोजीशन जानेंगे। दरअसल आज हम जानने वाले हैं दुनिया के 10 सबसे बड़े बैंकों के बारे में। पहले मैं आपको जो टॉप 10 रैंकिंग है वो बताऊँगा और फिर उसके बाद जो टॉप 100 में कितने भारतीय बैंक हैं वो भी बताऊँगा। उसे जानकर तो आप बिल्कुल शौक हो जाएँगे, लिख कर ले लीजिए। उससे पहले मैं आपको रैंकिंग शुरू करूँ, एक छोटी सी इंफॉर्मेशन दे दूँ कि आज रात को 10 से लेकर 11 बजे के बीच में इसी चैनल पर मैं लाइव आऊँगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो डिस्कस करना है। इसके अलावा आपके जो सवाल होंगे उनके जवाब भी दूँगा। तो चलिए अब वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों नंबर 10 पर है बैंक है क्रेडिट एग्रीकोल ग्रुप। ये एक फ्रांस का बैंक है और इसकी जो टोटल वैल्यूएशन है ये दो हज़ार दो सौ छप्पन बिलियन डॉलर है, यानी कि 2.2 ट्रिलियन डॉलर। हालाँकि आप देखेंगे कि फ्रांस की जो टोटल जीडीपी है वो 2.8 ट्रिलियन डॉलर के आसपास ही है। लेकिन ये बात मैं आपको एक अलग वीडियो में समझाऊँगा कि किसी देश की जीडीपी में और किसी कंपनी की वैल्यूएशन में क्या अंतर होता है। ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स टॉपिक है, इसे मैं अलग से अलग वीडियो में बहुत ही सरल भाषा में कवर करूँगा। फिलहाल ये समझ लीजिए कि इस बैंक ने 2.2 ट्रिलियन डॉलर के एसेट संपत्ति इसकी है। अब आ जाते हैं नंबर 9 पर। स्क्रीन पर देखिए, नंबर 9 पर है बीएनपी परिबास बैंक। ये एक फ्रांसीसी बैंक है और इसकी जो टोटल वैल्यूएशन है, एसेट है जो टोटल, वह है 2.4 ट्रिलियन डॉलर। ये भी काफ़ी बड़ा बैंक है और बड़े-बड़े जो कॉर्पोरेशंस होते हैं उन्हें कर्जा ये ज़्यादातर देता है। अब आ जाते हैं नंबर 8 पर। नंबर 8 पर आता है बैंक ऑफ अमेरिका। बहुत सुना होगा आपने इसके बारे में क्योंकि इसके बहुत सारे क्रेडिट कार्ड भी आते हैं। तो ये एक अमेरिकी बैंक है और इसकी जो टोटल वैल्यूएशन है ये है 2.4 ट्रिलियन डॉलर। ये काफ़ी बड़ा बैंक माना जाता है अमेरिका के अंदर और अमेरिका की जो बड़ी दिग्गज कंपनियां हैं, खास करके जो टेक फर्म है, उन्हें भी ये काफ़ी लोन देता है। अब आ जाते हैं नंबर 7 पर। नंबर 7 पर एक बहुत ही फेमस बैंक है जेपी मॉर्गन चेस। ये भी एक अमेरिकी बैंक है और इसकी टोटल वैल्यूएशन है 2.68 ट्रिलियन डॉलर, यानी कि ये भी काफ़ी बड़ा बैंक है। और आपको बता दूँ कि अमेरिकी सरकार से इसके बहुत अच्छे लिंक हैं। बार तो अमेरिकी सरकार को भी ये लोन प्रोवाइड कराता है, तो आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा बैंक है। हालाँकि पिछले साल इसकी रैंकिंग नंबर 6 पर थी, लेकिन अब एक पॉइंट गिर कर ये 7वें नंबर पर आ चुका है। अब आ जाते हैं नंबर 6 पर। नंबर 6 पर है एचएसबीसी होल्डिंग्स। ये एक ब्रिटिश बैंक है, यानी कि ब्रिटेन का बैंक है। इसकी टोटल वैल्यूएशन करीबन 2.7 ट्रिलियन डॉलर है। ये ब्रिटेन का सबसे बड़ा बैंक है। ये मैं ब्रिटेन की सरकार को भी लोन देता है, जो बड़ी-बड़ी फर्म होती है उन्हें भी ये काफ़ी अच्छा लोन देता है और काफ़ी पुराना बैंक भी ये है। पिछले साल इसकी जो रैंकिंग थी 7 पर थी, लेकिन अब 6 पर आ चुका है।
और इस वजह से इसका वैल्यूएशन भी बढ़ा है। अब आ जाते हैं नंबर पाँच पर। नंबर पाँच पर एक जापानीज बैंक है, यानी कि मित्सुबिशी यूएफजी फाइनेंस ग्रुप। ये काफ़ी बड़ा ग्रुप है और जापान का सबसे ताकतवर फाइनेंस कॉरपोरेशन इसे माना जाता है। इसकी टोटल वैल्यूएशन है 2.9 ट्रिलियन डॉलर। काफ़ी ज़्यादा ताकतवर ग्रुप इसे जापान के अंदर माना जाता है। अब आ जाते हैं नंबर चार पर। नंबर चार पर है बैंक ऑफ चाइना। ये एक चीन का बैंक है और इसकी टोटल वैल्यूएशन है तीन दशमलव दो ट्रिलियन डॉलर। इसके बाद आता है नंबर तीन पर। नंबर तीन पर है एग्रीकल्चर बैंक ऑफ चाइना। ये भी चीन का बैंक है और तीन दशमलव पाँच ट्रिलियन डॉलर की इसकी वैल्यूएशन है। अब आ जाते हैं नंबर दो पर। नंबर दो पर है चाइना कंस्ट्रक्शन बैंक। ये भी चीन का बैंक है, इसकी टोटल वैल्यूएशन है तीन दशमलव छः पाँच ट्रिलियन डॉलर। अब नंबर वन पर आ जाते हैं। ये भी एक चाइनीज बैंक है, industrial commercial bank of China, जो चीन का वन बेल्ट वन रोड जो इनिशिएटिव है उसमें इसका एक सिग्निफिकेंट रोल है। काफ़ी ज़्यादा कर्जा चीन इसी बैंक के जरिए दुनिया भर को बांटता है। इसकी टोटल वैल्यूएशन है चार दशमलव तीन ट्रिलियन डॉलर। आपने देखा होगा कि मैंने चार से लेकर एक तक की जो रैंकिंग है काफ़ी तेज़ी से बताया। उसका कारण ये क्योंकि ये चारों ही बैंक लगातार पिछले पाँच छः सालों से जो वन टू थ्री फोर की पोजीशन को डोमिनेट करते आए हैं, इसलिए मैंने फटाफट इनका नाम बोल दिया। लेकिन आपने एक बात देखी होगी कि भारत का एक भी बैंक टॉप फाइव में नहीं है। लेकिन आप जानकर हैरान रह जाओगे, टॉप फाइव छोड़ो, टॉप टेन छोड़ो, टॉप फिफ्टी भी छोड़ो, टॉप हंड्रेड में अगर आप देखें तो एक मात्र भारतीय बैंक है। स्क्रीन पर आप देखिए, ऊपर से तीसरा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। पिछले साल इसकी पोजीशन चौवन थी, इस बार एक पॉइंट और गिर गई है, पचपन पर पहुंच गई है। और जो टोटल वैल्यूएशन है स्टेट बैंक की मात्र पाँच सौ इकसठ बिलियन डॉलर है। और इसके अलावा कोई और बैंक है ही नहीं टॉप हंड्रेड में। और इसको लेकर जो पूरी रैंकिंग है ना टॉप हंड्रेड की, वो भी मैं आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप जाकर खुद से चेक कर सकते हैं। और आपको बता दूं कि रात को जब मैं लाइव करूंगा तो इस टॉपिक के ऊपर भी बात करूंगा, आपको बिल्कुल पिन पॉइंट बताऊंगा कि क्यों भारतीय बैंक टॉप हंड्रेड में नहीं आ पा रहे हैं। हालांकि आपका इस पर क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा सभी के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you for watching video.